पैसे के लेन देन को लेकर GWALIOR में एक युवक की हत्या गोली मारकर कर दी गई। घटना खजांची बाबा की दरगाह के पास की बताई जा रही है। वहीं हत्यारे वारदात को अंजाम देने के बाद मौके से फरार हो गए। मौके पर पहुँची कंपू थाना पुलिस ने मृतक के शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और आरोपियों की तलाश में जुट गई है।
GWALIOR शहर के खजांची बाबा दरगाह के पास स्थित राजीव नगर में उस वक्त सनसनी फैल गई जब गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर मुन्ना खान के घर आए बजरी गिट्टी सप्लायर राम नरेश गुर्जर पर मुन्ना खान और उसके बेटे अकरम उर्फ सोनू खान ने बंदूक से ताबड़तोड़ फायर ठोक दिए। गोली लगने से राम नरेश गुर्जर की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। राम नरेश की हत्या करने के बाद हत्यारे मौके से ही भाग निकले। हत्या की सूचना मिलने पर घटनास्थल पर पहुँची कंपू थाना पुलिस ने मृतक राम नरेश के शव को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है और आरोपियों की धरपकड़ के लिए पुलिस पार्टी रवाना कर दी है। दिन दहाड़े हुई हत्या के मामले में पुलिस का कहना है कि मृतक और आरोपियों का कुछ रुपयों का लेन देन था। उसी को सुलझाने के लिए आरोपियों ने राम नरेश को अपने घर बुलाया था।
ये कोटे सराय के निवासी थे ये रामनेश गुर्जर, फिलहाल हरिशंकरपुरम में रह रहे थे। इनका सोनू खान से कोई पैसे का लेन देन था, पुराना विवाद था। उसको निपटाने के लिए आज ये सोनू खान ने इनको बुलवाया था और शायद संभवतः कोई झगड़ा हो चुका है इनमें लेन देन विवाद पर, उस पर से गोलीबारी हुई और इसमें इनकी मृत्यु हुई है। तो एक ही नाम आ रहा है सामने और मृतक भी एक ही नाम आया है।
पैसे पैसे का क्या लेन देन था?
नहीं, ये अभी प्रारंभिक विषय है, पैसे के लेन देन के संबंध में आरोपी घर पर तलाश कर रहे हैं, अभी आरोपी फरार है।
आरोपी।
दूसरी ओर मृतक के परिजनों का कहना है कि राम नरेश, मुन्ना खान और उनका बेटा सोनू खान लगभग 10 साल से साथ मिलकर काम कर रहे थे और पैसे का लेन देन बकाया था। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुटी है। Bureau report, Khabarban news, Gwalior.